हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल पर एक बार फिर से। मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें अगर अच्छा लगता है तो। और दोस्तों, आज मैं आपको वीडियो लेके आई हूँ तो उसमें मैं आपको बताने जा रही हूँ कि अगर आप न्यू गार्डनिंग शुरू करने जा रहे हैं तो आप किस तरीके से अपनी गार्डनिंग को शुरू करें और किस तरीके से आप अपने गार्डन में प्लांट लगाएँ, किस तरह की सॉइल लगाएँ और सारी चीज़ें मैं आपको इसमें बताऊंगी। तो इसमें मैं आपको फ़र्स्ट जो बात होती है वो बताने जा रही हूँ कि आप कोई भी प्लांट लगा रहे हो, चाहे वो कटिंग से लगा रहे हो या आप महंगा ख़रीद के ला रहे हो नर्सरी से, उसके लिए सबसे इम्पोर्टेंट होता है सॉइल, उसकी मिट्टी। उसकी मिट्टी किस तरीके की, अगर उसकी मिट्टी ख़राब है तो आप कितना ही महंगा पौधा ले आओ वो नहीं चलेगा, और अगर मिट्टी अच्छी है तो आपका पौधा कटिंग की एक टहनी भी होगी वो भी चल जाएगा। तो आपकी सबसे इम्पोर्टेंट होता है मिट्टी। तो मिट्टी के लिए आप कुछ ना करें, आपका अगर गार्डनिंग न्यू शुरू करने जा रहे हैं तो आप अपने आसपास के प्लॉट देखें, उनमें से आप मिट्टी ले लें ज़ीरो कॉस्ट में, और उसमें आप गोबर की खाद ऐड कर लें, और थर्ड चीज़ आप उसमें रेत ऐड कर लें। तो आप बस ये तीन चीज़ें ऐड करें, आपको कोई ज़रूरत नहीं है कोकोपीट की या कोई भी और वर्मी कंपोस्ट की किसी भी चीज़ को ऐड करने की, वो सब बात की बातें हैं। अभी आप न्यू गार्डनिंग शुरू कर रहे हैं तो आपके लिए ये सबसे बेस्ट रहेगा। आप मेरे गार्डन में ये पौधे देख ही रहे होंगे, ये सब मैंने इन तीन चीज़ों से ही यूज़ किए हैं, मैं और चीज़ नहीं मिलाती हूँ, अभी मैं यही करती हूँ और मेरे पौधे आप देख सकते हैं कि काफ़ी अच्छे चल रहे हैं। अब नेक्स्ट मैं बात कर लेती हूँ कि आप अगर अपना गार्डनिंग शुरू करने जा रहे हैं तो अपने बजट के अनुसार करें। सबसे पहले आप अपना जो घर का कबाड़ होता है उसका आप यूज़ करें। जैसे कि आप वीडियो में देख ही रहे होंगे, मैं आपको बता रही हूँ जो कि मेरा वेस्ट मटेरियल है उससे मैंने गार्डनिंग शुरू कर रखी है। आधी चीज़ें मेरी ऐसी है जैसे कि आप देख सकते हैं, ऑयल कैनी हो गई, दो लीटर की बॉटल हो गई, और अपने पास आलतू फालतू डिब्बे पड़े रहते हैं जो कि ऐसे ही जगह रोके रखते हैं, तो उनका आप इस तरीके से यूज़ कर सकते हैं और आपके गार्डन में वो अच्छा भी लगेगा। कट कर दें, उसमें कलरिंग कर दें और कुछ भी उसको क्राफ्ट कर दें और देख सकते हैं आप कि वो कितना अच्छा लगेगा। और ऐसा नहीं है कि उनमें पौधे अच्छे नहीं चलते, आप देख सकते हैं ये ऑयल कैनी में ही मेरे पौधे हैं और कॉलियस के कितने ही अच्छे लग रहे हैं। तो आप सेकंड बात जो है कि आप अगर यूज़ कर रहे हैं तो अपने घर का जो कबाड़ है उससे शुरुआत करें, उसको आप यूज़ में लें। फिर आप गमले भी लाएं, गमले भी मेरे पास हैं, पर आप जो कबाड़ है उसका यूज़ करें। थर्ड चीज़ आती है कि आप प्लांट कैसा लाएं। आप न्यू गार्डनिंग शुरू कर रहे हैं तो प्लांट की भी अपन को इतनी जानकारी नहीं रहती है कि अपन किस तरीके का प्लांट ला सकते हैं। तो सबसे पहले आप इस तरीके के प्लांट लाएं जो कि उनको ज़्यादा केयर की आवश्यकता नहीं होती है और बिल्कुल रफली वो चल जाते हैं, जिसमें आता है मॉशरोज़। मॉशरोज़ का अगर एक तिनका भी कहीं पर गिर जाता है, इसकी एक डाली भी गिर जाती है तो वो भी आसानी से चल जाती है। तो आप मॉशरोज़ को अवश्य ला सकते हैं, इसको पॉर्चुला भी बोलते हैं और इसे आप किसी चीज़ में भी लगा दें। ये कॉलियस मेरे देख सकते हैं आप कितने सुंदर लग रहे हैं। ये मैंने ऑयल का नहीं, अपने घर का कबाड़ जो है उसमें ही लगा रखे हैं, तो आप ऐसे लगा सकते हैं। आप इस तरीके से एक टहनियाँ जो है ऐसे कबाड़ कहीं लकड़ी वगैरह होती है तो उसमें आप ऐसे अपनी बेलें चढ़ा सकते हैं। आप, मैं बताने जा रही थी कि आप किस तरीके के पौधे लगाएं। तो आप पौधों में मैंने बताया जो आसानी से चल जाते हैं, जिनको ज़्यादा केयर की आवश्यकता नहीं होती है। आप ज़्यादा पौधे खरीदे ना, कटिंग से आसपास से, जैसे कि टर्टल वाइन होती है, टेंगल हार्ट होती है, ये सब कटिंग इनकी आसानी से चल जाती है। और ये बहुत अगर चलने लगती हैं तो इतनी ज़्यादा हो जाती हैं कि फिर अपन को कि इसका आप क्या करें, ऐसे रखना कहीं भी तो अपन इसको दे भी देते हैं। तो ऐसे आप कटिंग से इसको यूज़ करें। तो ऐसी चीज़ें टर्टल वाइन हुआ, टेंगल हार्ट हुआ, जेड प्लांट हुआ, कॉलियस हुए, कॉलियस भी कटिंग से बहुत आसानी से चलते हैं। तो ऐसे पौधे आप कटिंग से चलाएँ। मॉशरोज़ हुई, ये भी कटिंग से बहुत आसानी से चलती है। अगर आपको ख़रीदनी नहीं है तो आप इसे कटिंग से अवश्य चलाएं। आप मेरी टेंगल हार्ट देख सकते हैं कि मैंने लगा रखी है ऑयल केनी कबाड़ में और कितनी ही ज़्यादा लंबी लंबी हो गई है। गर्मियों में ये इतनी अच्छी ग्रीन ग्रीन लगती है और देखने में भी इतनी सुंदर लगती है। तो पौधे बहुत ही सुंदर लगते हैं, तो आप इनको लगाएं, अपने घर का जो कबाड़ है उससे लगाएं। अब नेक्स्ट बात मैंने आ, करूँगी मैं कि आप उसके लिए, जैसे कि अपन खाद की मैं बात कर रही हूँ, अपन जैसे बाद में भी वर्मी कंपोस्ट वगैरह ख़रीद के लाएं तो उसके लिए आप अपने जो गार्डन के लिए आप खाद बनाना चाहते हैं वो खाद आप अपने घर के किचन के वेस्ट से बनाएं। अगर आपको उस तरीके की खाद नहीं आती है कि मिट्टी से कैसे बनाएंगे तो आप उस वेस्ट को सुखा लें, सुखाने के बाद मिक्सर में पीस लें और उसको खाद को डाल लें। नेक्स्ट आप उसको एक एक और यूज़ कर सकते हैं अपने चाय की पत्ती। चाय हर घर में बनती है और उसकी पत्ती का भी यूज़ आप कर सकते हैं। मैंने मेरी पत्ती सेव कर रही हूँ मैं, आप देखिए। चाय पत्ती है देखिए दोस्तों, जो कि अच्छी तरीके से अब सूख चुकी है और भुरभुरी हो गई है। तो इसे आप जब अपने गार्डन का या तो ऊपर से डाल दें खाद की तरह, या फिर आप जैसे मिट्टी बना रहे हैं तो मिट्टी में डाल दें। रोज़ाना की आप ऐड करते रहें। और आप देख सकते हैं ऐसे सीड्स भी ग्रो कर सकते हैं। ये डिब्बे सबके घर में होते ही हैं या इस तरीके के होते हैं, तो उनमें आप इस तरीके के सीड्स को ग्रो कर दें। ये मेरे कैनाडुला के हैं, कॉस्मोस के हैं, और इसमें हज़ारे के भी हैं। फूलों के लिए आप मैं बताने जा रही हूँ, आप इस तरीके के फूल लगाएँ पहले तो आप सबसे पहले हज़ारे के फूल लगाएँ, जो कि बिना किसी केयर के चलते हैं और आसानी से ग्रो भी हो जाते हैं। आजकल नवरात्रि चली रही है, सबके घर में माला आ रही है और तो इस माला को आप सुखा लें, पाँच दिन में सूख जाएगी, आराम से पाँच से पहले ही सूख जाएगी और इसके आप भूर भूर करके मैंने आपको शॉर्ट में बताया ही है कि किस तरीके से आप इसके सीड्स ग्रो कर सकते हैं। तो आप उस तरीके से इसके सीड्स ग्रो करें, काफ़ी सुंदर ये फूल देता है। तो पहले ज़ीरो कॉस्ट में आप शुरू करें, फूल वगैरह भी लगाएँ तो ज़ीरो कॉस्ट में लगाएँ जो कि आप अपने कहीं से भी ऐड कर लें। बेबी सनरोज़ आप देख सकते हैं, ये भी कटिंग से आसानी से चलने वाला पौधा है और कितने सुंदर ये फूल देता है, छोटे छोटे छोटे। इसे आप बास्केट में भी लगा सकते हैं। तो आज मैं आपको यही बताना चाहती थी और आपके नेक्स्ट ये है कि अगर आपके gardening में स्पेस gardening आप करना चाहते हैं और आपको स्पेस नहीं है तो आप स्टैंड ऐसा बनवाएँ जो कि मैंने स्टैंड डाला हुआ है मेरे वीडियो में, आप वो वाला स्टैंड देखें जो कि बिल्कुल जगह को भी कम घेरेगा और आपके प्लांट भी उसमें ज़्यादा आएँगे। आप इस तरह के प्लांट, स्टाइलिश प्लांट नहीं लें कि जिसमें तीन या चार गमले आएँ और जगह बहुत घेरे। आप इस तरीके का प्लांट लें, स्टैंड लें, सॉरी, जो कि जिसमें ज़्यादा गमले आएँ और स्टैंड भी सुंदर लगे और आपके gardening भी शुरू हो जाए। आप इस तरीके का यूज़ करें। बास्केट प्लांट भी लगा सकते हैं। बास्केट प्लांट प्लांट भी बिना किसी केयर के चलने वाला पौधा है। अगर इसे भी आप ऐसे ज़मीन में रखेंगे तो अपने आप ही अपनी रूट्स निकाल लेगा और आसानी से चल जाएगा। बहुत ही आसानी से चलने वाला ये पौधा है। तो आज मेरा यही था दोस्तों कि मैं आपको new gardening करने की टिप्स बताऊं। जो आप gardening शुरू करने जा रहे हो तो आप किस तरीके से gardening शुरू करें, क्योंकि अपन gardening शुरू करते हैं तो अपन को इतना आइडिया नहीं होता है। तो सबसे पहले मेरा यही है कि आप अपने घर का जो कबाड़ है उससे शुरू करें और उसकी सॉइल अच्छी बनाएं, फिर आप पौधे लगाएं। आपकी सॉइल अच्छी होगी तो आपके प्लांट भी अच्छे होंगे। गुड बाय दोस्तों।